फ्राइडे का बाजार खुलेगा बड़ा गैप अप। जी हां, यह मैं नहीं, यह चार्ट कह रही है। बैंक निफ्टी 300 पॉइंट का गैप अप, निफ्टी 50 180 पॉइंट का गैप अप और फिन निफ्टी 150 पॉइंट का गैप अप। जी हां, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये चार्ट कह रही है, क्योंकि आज का जो क्लोजिंग हुआ है बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल के पास क्लोजिंग हुआ है। आप लोग देख सकते हैं बैंक निफ्टी का चार्ट है ये। पहले देखेंगे हम बैंक निफ्टी और उसके बाद देखेंगे हम निफ्टी 50 और फिर देखेंगे हम फिन निफ्टी। तो आप लोग देख सकते हैं हम बैंक निफ्टी के चार्ट के ऊपर हैं। तो फटाफट से आप लोग लाइक कर दे, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूले, जरूर क्लिक कर लें। अगर आप लोगों ने ये एनालिसिस वाला वीडियो देख लिया ना, तो आप लोगों को दूसरा एनालिसिस की वीडियो देखने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी। अब चलिए बिना देरी करते हुए फ्राइडे का ट्रेड प्लान करते हैं। अब देखिए, अब जो हमारा इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो निकल के आ रही है बैंक निफ्टी के अंदर, तो देखिए जो पहला हमारा जो टेम्पोररी सपोर्ट है बैंक निफ्टी के अंदर 44,260 का हमारा टेम्पोररी सपोर्ट है, ठीक है। जो हमारा हर्डल सपोर्ट है 44,150 का हमारा हर्डल सपोर्ट है। और रेजिस्टेंस हमारा बैंक निफ्टी के अंदर जो हर्डल रेजिस्टेंस है वो है 44,510 का रेजिस्टेंस है, जो कि एक हर्डल रेजिस्टेंस है और एक साइकोलॉजी का भी लेवल है। अब हम फ्राइडे के दिन अपना ट्रेड सेटअप कैसे बनाएंगे, तो चलिए हम फटाफट से अपना लेवल को ड्रा करते हैं। अब देखिए बिल्कुल ध्यान से देखना, मान लो अगर फ्राइडे के दिन बैंक निफ्टी यहां पर ओपनिंग लेती है जहां पर आज के दिन क्लोजिंग दी है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर क्या करना है, जब इस लेवल को यहां पर ब्रेकआउट करेगी जो कि एक साइकोलॉजी का लेवल है, तब आप लोग यहां पर कॉल की पोजीशन बना सकते हैं और 100 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं। या फिर इस सपोर्ट को जो हमारा टेम्पोररी सपोर्ट है वो है लेवल 44,260 का, जब इसको यहां पर ब्रेकडाउन करेगी तब हम यहां पर क्या करेंगे, पुट बाय करेंगे और 100 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि हमारा लेवल होगा 44,150 का। अगर ये वाला लेवल यहां पर ब्रेक करती है तब आप लोग यहां पर 100 पॉइंट टारगेट के लिए और जा सकते हैं।
अब मान लो अगर फ्राइडे के दिन bank Nifty gap up opening लेती है, जो कि लेवल है 44,510 का लेवल है, अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है, जिसकी चांस बहुत ही ज्यादा है, अगर इसके ऊपर ओपनिंग लेती है तो यहां पर आप लोगों को बिल्कुल भी हड़बड़ी नहीं करना है। अगर फ्राइडे के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के ऊपर ओपनिंग लेती है, जो 100 पॉइंट का मूवमेंट है, आप लोगों को यहां पर फास्ट मूवमेंट के साथ देखने को मिलेगा, जो कि लेवल हमारा यहां पर होगा 44,600 का। यहां से आप लोगों को रिवर्सल देखने को मिल सकता है। यहां पर आप लोग अपना पुट का पोजीशन बना सकते हैं और यहां तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि एक साइकोलॉजी का लेवल है 44,510 का। मान लो अगर फ्राइडे के दिन इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होने के बाद इस लेवल को यहां पर ब्रेक डाउन करती है, तो यहां पर आप लोग अपना पुट का पोजीशन बना सकते हैं, क्योंकि इसके पीछे लॉजिक है। अगर इसके ऊपर ओपनिंग लेती है तो इस लेवल से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। आप लोग यहां तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि आज का क्लोजिंग है 44,391 का, ठीक है। यहां तक आप लोग टारगेट के लिए जा सकते हैं और फिर आप लोगों को यहां से बढ़िया मूवमेंट देखने को मिल सकता है कॉल साइड के तरफ। आप लोग यहां पर अपना कॉल की पोजीशन बना सकते हैं। जब आप लोगों को यहां पर बुलिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहां पर पुट की पोजीशन बना सकते हैं। मान लो अगर फ्राइडे के दिन बैंक निफ्टी गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है 44,150 का, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर क्या कर लेना है, बिल्कुल भी हड़बड़ी नहीं करना है। यहां पर जब 15 मिनट सस्टेन कर जाएगी और बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई देगी, तब आप लोग यहां पर अपना पोजीशन पुट की बना सकते हैं और 100 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब चलिए, अब हम चलते हैं निफ्टी 50 के चार्ट पर। अब आप लोग देख सकते हैं हम निफ्टी 50 के चार्ट के ऊपर आ चुके हैं। देखिए अब जो हमारा निफ्टी 50 के अंदर जो इंपोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस है, देखिए जो हमारा यहाँ पर टेम्पोररी सपोर्ट है निफ्टी 50 के अंदर 18,950 का है, ठीक है। और जो हमारा हर्डल सपोर्ट है वो है 18,910 का, और रेजिस्टेंस जो हमारा यहाँ पर टेम्पोररी है वो है 18,980 का, और जो हमारा हर्डल रेजिस्टेंस है वो है हमारा यहाँ पर 19,010 का, जो कि एक साइकोलॉजी का भी लेवल है।
अब फ्राइडे के दिन किस तरीके से हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं, तो देखिए अगर फ्राइडे के दिन फ्लैट खुलती है, यहाँ पर खुलती है जहाँ पर आज के दिन क्लोजिंग दी है, जो कि लेवल है 18,993 का लेवल है, अगर यहाँ पर खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी हड़बड़ी नहीं करना है। जब तक एक पर्टिकुलर लेवल यहाँ पर ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन नहीं होती है तब तक आप लोगों को यहाँ पर अपना ट्रेडिंग सेटअप नहीं बनाना है। जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी तब आप लोग यहाँ पर कॉल की पोजीशन बना सकते हैं और 50 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि लेवल होगा 19,060 का होगा। यहां तक टारगेट के लिए आप लोग जा सकते हैं। Let suppose अगर फ्राइडे के दिन यहां पर फ्लैट ओपनिंग होने के बाद 18,980 का लेवल यहां पर ब्रेकडाउन कर जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोग यहां पर पुट बाय कर सकते हैं और सिर्फ 40 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि लेवल होगा 18,950 का। यहां पर आप लोग अपना प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब मान लीजिए अगर फ्राइडे के दिन Nifty 50 गैप अप ओपनिंग लेती है 19,010 के ऊपर, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर बिल्कुल भी हड़बड़ी नहीं करना है, क्योंकि इस लेवल से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। यहां पर आप लोग पुट बाय कर सकते हैं और यहां तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि लेवल होगा 18,980 का। और उसके बाद आप लोग यहां पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं, क्योंकि यहां से फ्रेश बायर एक्टिव होते को दिख सकते हैं। अब मान लीजिए फ्राइडे के दिन गैप डाउन खुल जाती है निफ्टी 50, जो कि लेवल होगा 18,910 का लेवल होगा। अगर यहां खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर बिल्कुल भी हड़बड़ी नहीं करना है। यहां पर आप लोगों को एंट्री कैसे लेना है, जब इस लेवल के नीचे 15 मिनट सस्टेन कर जाएगी और बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई देगी, तब आप लोग यहां पर पुट बाय कर सकते हैं और 50 टू 70 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं। अब चलिए अब हम चलते हैं फिन निफ्टी के चार्ट पर। अब आप लोग देख सकते हैं हम फिन निफ्टी के चार्ट के ऊपर हैं। अब देखिए अब जो हमारा फिन निफ्टी के अंदर इंपोर्टेंट सपोर्ट और इंपोर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रही है वो देखिए, जो हमारा यहाँ पर टेम्पोररी सपोर्ट है वो है 19,870 का, जो हमारा यहाँ पर हर्डल सपोर्ट है वो है 19,810 का, और यहाँ पर जो हमारा हर्डल रेजिस्टेंस है वो है 19,950 का। मान लीजिए अगर फ्राइडे के दिन फिन निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर बिल्कुल भी हड़बड़ी नहीं करना है, क्योंकि इस लेवल से आप लोगों को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। यहाँ पर आप लोग बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो कि लेवल होगा 19,870 का। और उसके बाद आप लोग यहाँ पर अपना पोजीशन को एग्जिट कर सकते हैं। मान लो अगर फ्राइडे के दिन फ्लैट खुल जाती है, यहाँ पर खुलती है जहां पर आज के दिन क्लोजिंग दी है, जो कि लेवल है 19,913 का, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर वेट करना है। जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी, जो कि लेवल है 19,950 का, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं और 50 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं, क्योंकि एक हमारा साइकोलॉजी का लेवल है 20,000 का, वहां से आप लोगों को रिवर्सल देखने को मिल सकता है, वहां पर आप लोग पुट बाय कर सकते हैं। मान लो यहाँ पर फ्लैट खुलने के बाद इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक डाउन कर देती है, जो कि लेवल है 19,870 का, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं और 50 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं, जो लेवल होगा 19,810 का। अगर ये भी लेवल यहाँ पर ब्रेक कर जाती है तब आप लोग यहाँ पर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। मान लीजिए अगर फ्राइडे के दिन फिर निफ्टी गैप डाउन खुलती है, इस लेवल के नीचे खुलती है, तो यहाँ पर आप लोगों को बिल्कुल भी हड़बड़ी नहीं करना है। जब इस लेवल के नीचे 30 मिनट सस्टेन कर जाएगी और बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और 50 पॉइंट टारगेट के लिए जा सकते हैं। तो आशा करता हूं बैंक निफ्टी, निफ्टी 50 और फिन निफ्टी की सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि फ्राइडे के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।